नमस्कार हलचल में आपका स्वागत है सबसे पहले नज़र डालते हैं अपने शहर और आसपास की हलचल पर आदबबुर में एक्टिवा पर जा रहे दो नौजवान चाइना डूर की चपेट में आए एक की मौत एक गंभीर खायल जंड्यारा गुरू की जोती सर कालोनी में लाइसेंसी फिस्तॉल की सफाई करते समय चली गोली मार्किट कमिटी से सेवा मुक्त व्यक्ति की हुई मौत अमिस्तर की CIE स्टाफ दो की पुलिस ने गुप्त सूचना के अधार पर दो नशा तसक्रों को किया काबू एक किलो दस ग्राम हैरोईन की बरामत अरभल चल विस्तार से आदमपूर में उस समय बड़ी घटना घटित हुई जब दो नौजवान लड़के अक्टिवा पर सवार होकर घर जा रहे थी इस दोरान रास्ते में बार है वर्षिय जैवीर सिंग के गले में चाइना डोर फस गई जिस कारण उसके गले की नाड़ी पूरी तरह से कट गई जिस कारण उसका आधिक खून बह जाने के कारण मौके पर ही मौत हो गई जबकि दूसरा नौजवान गंभी रूप से घायल हो गया प्रशासन की तरफ से बेशक पतंगों की दुकानों पर चाइना डोर की चकिंग की जाती है पर किसी तरीके से फिर भी चोरी से चाइना डोर बिक रही है जिसके चलते प्रशासन पर बड़ा सवाल खड़ा होता है जो ये चाइना डोर बेचते हैं उनके खिलाफ सक् व्यक्ति या पक्षी की जान ना जाए और ऐसे दर्दनाक हाथसों को घटित होने से रोका जा सके जाल अंधर से पंक शर्मा की रीपोर्ट जंडियाला गुरू की जोती सर कालोनी में एक व्यक्ति की गोली लगने से मौत हो जाने का मामला सामने आया है इस सम्बंद में जानक कारी देते होई जंडियाला गुरू पुलिस चौंकी इंचार्ज राजबेट सिंग ने बताया कि मार्केट कमेटी से सेवा मुक्त होए कुलदीब सिंग की लाइसेंसी पिस्तॉल 32 बोर की गोली लगने से मौत हो गई उन्होंने बताया कि पारिवारिक सदस्यों की ब्यानो ले कर दिया है और पुलिस द्वरा इस घटना की बारिकी से जांच भी की जा रही है अमिसर से हल्चल के लिए सुनील खोसला की रिपोर्ट यादर लोगों एक लाई इसी अच्छे लोगों दीव सेंगा मुंदा सामना फॉकल दीव सेंग अपने प्रियापकों से चीया हम दीविविए चुटी करते हैं अच्छी ओनना इतला इवी ओपन डूडी तैया रही थे उनना ये फोन आया करो रहे फादर अना लाइसनसी पिश्टल ही बतिवोर्ट वोसाफ का रहे कि तर आप यूर गीमार्न तरसाल सा तरसलों ओर लोगा देए उनना आज गो लोगों ज पुलिस कमिशनर गुर्पिर सिंग भुलर के देशान निर्देशों पर गलत तत्वों वर नशे के खिलाफ चलाएगी मुहिम के तहत थाना सिय ये स्टाफ दो की पुलिस को समय बड़ी सफलता हासिल हुई जब दो नशा तसकरों को काबू किया गया इस सब्मंद में जानकर देते हुए डी सीपी लौ एंड और विजय आलम सिंग ने बताया कि सिय ये स्टाफ दो की पुलिस ने गुप्त सूचना के अधार पर हासिल किया गया है ताकि इनसे आगे की पूछताच की जासके जिससे और भी खुला से हुने की संभावना है अमरी से हल्चल के लिए सुनील खोसला की रिपोर्ट मोर्साइकल थे दो मुंडे विकास थे हनी विकास थी उमर हागी करीब 27 साल जिनहाणी थी 22 इन्हानी रोक्या गए ते इन्हा जोब चेकिंग कीती गई ते विकास को लो 510 ग्राम हिर्वेंट ब्रामध होई ते हनी कोलों 500 ग्रान ते उस्तों बाद इना ते पर्चादर्ज कीता गया जी FIA 33 जड़ी की देर रात कटी गई मलगी अजदी 3 के 14-24 ते अंडर सेक्षिन 21-89-85 कि अज़ कोटेश पर पेश कीता है ते इना दो दिन दर मांड मिलिया जी मुकेरिया तलवाडा मार्क पर गत साइं अड़ा रोली के नजदीक दो ट्रकों में टकर हो जाने के कारण भीशन हाथसा हो गया जिसमें एक ड्राइवर गंबीर उपसे खायल हो गया यह टकर इतनी भ अस्पताल में भरती करवाया गया है तो वहीं घटना स्थल पर पहुंचे पुलिस की और से हाथसे के कारणों की जांच की जा रही है हुश्यारपुर से हल्चल के लिए अंकुष गोयल की रीपोर्ट कर दिया गार्ड कि दर्व को नहीं काट दुपा यह तरफ को जाँ लुकशान को जान तो मेरे भी घुथार सही कहते है जो स्रड कुछे स्था घ्रितुंदी अवं सब्सक्तों को बहाँ on immature यहिए मुदे स्थी यह ऐदा रॉनियो net। जानदर के नगर निगम की बिल्डिंग ब्रांच की टीम ने मिठापुर में अवैद निर्मान के खिलाफ कारवाई की नगर निगम की बिल्डिंग ब्रांच ने मिठापुर में दो अवैद कालोनियों पर कारवाई की है इस उरान बिल्डिंग ब्रांच के एटीपी सुखदेव शर्मा की अगवाई में टीम ने मिठापूर की एक वैद कालोनी में कारवाई करते हुए निर्माना धीन घरों को गिरा दिया में मामले की जानकारी देते हुए एटीपी सुखदेव शर्मा ने बताया कि ये कारवाई नगर निगम के एक महिशनर गौतम जैन के आदेश पर की गई है उनने बताया कि मिठापूर में गुरु नानक मिशन अस्पताल की बैक साइड पर करीब डेर एकड रकबे में कालोनी काटी गई है जिसमें तीन मकानों का निर्मान कारे चल रहा था जिसे गिराया गया है वहीं दूसरी कारवाई बिल्डिंग ब्रांच के अधिकारियों ने नशा छुडाओ केंदर के पास तीन एकड में बनी कालोनी में भी की है जहां निगम की टीम ने मशीन चला कर यहां क की सारी सड़कें उखार दी इसके इलावा कलोनी में जो सीवरेज सिस्टम डाला गया था और वाटर सप्लाई के लिए पाइपें डाली गी थी उनने भी उखार दिया गया है तो वहीं निगम के अधिकारियों ने बताया कि अवैद कलोनी में हो रही निर्मान को लेकर पहल नहीं विर्यूद शुरू कर दिया है पेट्रोल पंप ऐसोसेशन के प्रधान मोंटी सेगल ने बताया कि 22 फंप मालिकों की पूर्न हर ताल रहेगी नहीं कहा कि 220 फंप को प्र मालिक ना तेल करिदेंगे और ना ही बेचेंगे सभी प्रभी पंप मालिकों ने सहमती से फैसल लेकिन उस पर कोई गौर नहीं कर रहा। तो असी पेड्रोल पंप टीलर असोसेशन पंजाब असी सारे ने डिसाइड की था भी असी बड़े देर तो जड़े तेल दे मार्जन्स ने और रिवाइज ना होन करके आज असी डिसाइड की था से भी तोहील कंपनियां तो असी माल ना खरीद के एक अपना सॉफ्ट प्रो यह जहें और साथे नाल शेयर करो साथी मार्जन रिवीव नी हो रहें और उदे करके साथे जड़े पांपने उन बहुत सारे जड़े लोकेशन ऐसी है जिते काटेच चल रहे ने यहां बंदी दिकागा आर्थ ने किसे ना किसे शेप देवेचे पट जड़ो एड नैशनल इशू है नैशनल इशू करके ओल इंडिया लेवल ते इदर डिसीजन होना है और बहुत सारी स्टेट ना बहुत सारे सूबे जड़े है उनना ने अलरड़ी ठारा जनवरी नू तेल कंपनिया नो एक मेंब्रेंडम सब्मिट कीता सी गा जड़े वे चैसी डमांड कीती सी साथे जड़ियां मार्जंस ने, साथे जड़ियां कमिशना ने उनना नो इंक्रीज किता जावे और किदे ना किदे मैं समझ दांभी बहुत शेती है देते कोई बिसीजन भी अगर गॉर्मन्न लेंदी है तो जड़े इसा बपार है पेट्रोलियम ट्रेड जड़ा हैगा उ पुलिस जांच दिकारी ने बताया कि पकड़े गए आरोपी की पहचान उमेश प्रीट सिंग निवासी गाउंखक के तौर पर हुई है जिसके पास एक अवैद तीस बोर की देसी पिस्तॉल और तीन जिंदा कार्तूस भी परामत किये गए हैं जो आरोपी यूपी से लेकर आया है उन्होंने बताया कि पकड़े गए आरोपी के खिलाफ पहले भी लडाई जगड़े की मामले दर्ज हैं और नीजी रंजिश और लडाई जगड़े के चलते उसने अवैद असला रखा हुआ है फिल हाल पुलिस ने आरोपी के खिलाफ आम सेक्ट के तहत मामला अमेश प्रीस सेंग पुत्तर बल्जी सेंग वासी खाक पासों टीब और पिस्टर अधेस वे तेने जिन्दारों ब्रांद की ते गए जिस तों हो पुष्किश कीती जा रही हैं तो अधिक तों ब्रांद की करने साथ यह तब तीश यह ने करे बारों आंदे हैं जूपी व आने से गंबीर खायल हो गए जेने उपचार है तो सिवल अस्पताल दसुवा में भरती करवाया गया है जहां एक की हालत को नाजुक देखते हुए उसे जालंदर रेफर कर दिया गया है इस मौके पर पीडित दीक्षित कुमार ने कहा कि वे अपने नीजी काम के लिए म्य चाइना डोर की चपेट में आ गया जिसकारन चाइना डोर आकाश दीव के मात थे और हाथ को चीरती हुई निकल गई जिसकारन वे गंभीर उपसे खायल हो गया जिसे उपचार है तो दसुवा के सरकारी हस्पताल में दाखिल करवाया गया तो वहीं मौके पर पहुंची प करें चाइना तो पर आपके अपना टा चकी तो अबरे शरती शरती के तो अबरे शरती गल्गी तो भी थे खायल है तो पेसेंट जाए अदिक्षित 36-year-old male तो दिए भी स्पूल टीचर सी यवना दे थ्रोड ते आराउंड 15-7-meter-dha इंसाइज रवून शिगा जिना ते ब MJ System प्राइजड़श्र tozet प्राइज आप्यों प्राइज़ प्राइज के था किस अवन இரचेछ प्राइ नहीं होगए क्यों晴्य से डाइज नहीं होग know जो पेश्र के प्राइज़ व्यीफ प्राइज हो यहां और मुंझे से देऊं पहलें सब्सक्राइब नहीं है इस पर के हम बुलडवरा भी लगा है बाकी हो फ्रूइड भी लगाया थे पेज जया पिना पड़िए जी इतलाव मिली सानु इस थे मियानी रोड़ के लड़के देवक पर चाइना डोगरी है गाल देविच फिर गी है उसे सबंदिय सी एक ते बसंत पंचमी का त्युहार देश भर में बड़ी ही श्रद्धा और उतसा के साथ मनाया गया तो वहीं अमरिस्तर के अतिहासे गुरुद्वारा छे रटा साहिम में भी इस दिवस पर रौन के देखने को मिली हर वर्ष की तरहें इस वर्ष भी बसंत पंचमी के अफसर पर जोड मेले का योचन किया गया इस दोरान बड़ी संख्या में दूर दूर से संगतों ने पहुंचकर पवित्र सरोवर में शनान कर गुरु घर का अश्रवात प्राप्त किया उन्होंने कहा कि यहां जो भी संगते अपनी मनोकामने मांगते हैं वे पूरी होने पर यहां चल के लिए सुनील खोसला की रिपोर्ट कि यहां जाएं बड़ी करपा मारे थी बहुत सोना लगाना मया हो बिखना थे मलबी हर कोई बंदा आया थे था बड़ी कर्पा मारे थी बड़ी मेरी इस नाला यह एको प्रवाइब बड़ी माया हो बच्चिया आएं नोव भाइदे इसमा पहिंए हैं बहुत मड़ा बगर कि अबट बड़ी मुझति करदे दे अपने नाम जापदे यह एको अपने इंजवाई करदे आएं गोरी इस वार भी तो बड़ी ना जोड मेला बसंत पेरी बड़ी तो उंक्ता नल बनाया जा रहा हैं देशां देशां तो आईया संक्ता दे वास्ते पुक्ता परबंद कि पुलिस कमिशनर स्वपन शर्मा के नेतरत्व में जालंदर कमिशनर पुलिस कमिशनर ने एक व्यक्ति को वैद पिस्टॉल और जंदा कार्तूस के साथ ग्रिफतार किया है। खिलाफ थाना बस्ती बाबा खेल जालंदर में आम सेक्ट के तहत मामला दर्च किया गया है। उन्हें पिताया कि जांच के दुरान ये बात सामने आई है कि प्रदीप ने निजे दुश्मनी के कारण अवैद तरीके से ये पिस्टॉल हासिल की थी। वे उन्होंने कहा कि आरूपी का अभी तक कोई अपराधिक रिकॉर्ड नहीं मिला है। लेकिन मामले की आगे की जांच की जा रही है। जालंधर से पंकर्श शर्मा की रिपोर्ट। जालंदर की गुलाब देवी रोड स्थेत विंटसर पार्क में जालंदर से पंकर्षर्मा की रीपोर्ट पंजाबी फिल्म की अदाकारा नीरू बाजवा की और से फिल्म में वालमी की समाज की बेटियों और बहनों के खिलाफ बोलीगी शब्दाबली को लेकर वालमी की समाज की और से अम्रिसर के अजीद नगर के वालमी की मंदिर में वालमी की समाज के नेता नच्छतर नात की अगवाई में एक विशेश मिटिंग की गी जिसमें वालमी की समाज के नेताओं ने पुलिस प्रश पूरी नारी जातीनु जड़ा बोले अगया है इस करके जड़ाया एक विशेश बैठक गिरी या उबलाई गयी या क्योंके पिशेजे साड़े समाज दे अगूस है वाना ने अमरी सार पंडारी बोलते एक परदर्शन करके अपने हाकदी अवाज बलंद कीती थी असी सारे समाज ने एक निरने कीता है कि उन्नी तरीक नूं जिला अमरी सार नूं मकमल तौरते बंद करके आपना रोस जड़ाया वो पूरे समाज वेच जाहर कीता जाएगा अमरी सार में कुछ ग्यात लोगों द्वारा ब्लॉक कॉंग्रेस कमिटी के अध्यक्ष पर हमला किया गया इस समंदी ब्लॉक कॉंग्रेस कमिटी के अध्यक्ष अमरितपाल सिंग और एडवोकेट गगन भाटिया ने बताया कि गतरात्री अमरितपाल सिंग अपने घर के ब हमलावर अपनी जान बचा कर भाग गए इससे उनकी ऑफिस के शीशे भी तूट गए उन्होंने बताया कि कुछ दिन पहले भी कुछ अग्यात हमलावरों ने उन पर अटेक करने की कोशिश की थी उसकी सूचना भी पुलिस को दे दी गई थी लेकिन उस वक्त पुलिस द्वा करंजीत सिंग, निर्मल सिंग, दलजीत सिंग, सहेत इलाका वासी मौजूद रहे अमरिसर से हल्चल के लिए सुनील खोसला की रिपोर्ट अमरिसर सिंग परदान ने ब्लॉक कामरिसर सेवा कर दे आरे ने कुछ इन परलो भी कुछ आनपशाते बंदे आए इनना ने अपना अटाइकर नी कोशिश किती पर टाइम नी पता हो लगन करके एद्रुदों होगे थे अटाइक दो बच गे अज फिर इना नहीं जड़े श्रीगुरु रविदास जी महराज की 647 प्रकाश उत्सव के उपलक्षमी श्रीगुरु रविदास मंदिर कटरा मोहला बस्ती दानिशमंदा जालंधर में से 9 फरवरी से 22 फरवरी तक प्रभात फेरियां निकाली जा रही हैं इसी शंकला में साथवी प्रभात फेरी मंदिर प्रांगन से निकाली गी जिसका शुभारम रतन ब्रदर्स के मालिक वम मंदिर प्रभंथक कमिटी के प्रधान मदनलाल खिंदर के सुपुत्र विशाल खिंदर और अनुराक खिंदर ने विशेश रूप से उपस्तित होकर दीप प्रच्वलित कर किया ये प्रभात फेरी इलाके की परिकर्मा करते हुए रसीला नगर मिज जाकर संपन हुई जहां पर रसीला नगर सोसाइटी के सदस्यों जो गिंदर पाल अंगुराल मदनलाल अंगुराल सत्पाल फोजी पुलिस इंस्पेक्टर जय पाल बूटा कुमार शर्मा की और से पुष्प वर्षा कर इस प्रभात फेरी का स्वागत किया गया इस मौके पर प्रधान मदनलाल खिंदर सचीव सत्पाल पाला उंप्रकाश लोच वाइस चेर्मेन स्वर्न यादव महेश अंगुराल अमरनाथ कुल दीप लकी गई कैशर बलबीर लो श्रमा जस्वीर उशा लोच शोबा मीनिया अरुना लोच राजरानी विमला बिश्णो कुसुम रानी लोच कांता बॉबी सहीता संख्य वक्तिजन भी मौजूद रहे जालंदर से हल्चल के लिए कैमरामेन सुरेंद्र बाबा की रिपोर्ट बॉल संखते जातारा गंजी वालेदा जागुर देव बॉलिये जी आया रोजी आया दूने कट्दा मर्लव जो सद्ली पराद्वेरी निकाली गई जिसनी देट साथे गुपाते परदान जो बादला रखंदर जी रदन रदन उन्हाने कीती और सारे नगरी पर करना करते हुए अच्छर संकत्सिल्ह नगर जी सिल्ह नगर ने रुके प्रवाश्मिरी साथिया ने मिलाई है पूरी दीटा जीजा कि नारी और बोल्डर दीट रखे लए विए उन्हाने सारे मेमरा ने उगराइज किता है और वो सेवा किती है आप इत्री इन्यों को इंटा चोबा जातर निकाली जानिया निया सारे अन्य पीति हांदियों कि वड़े प्यार्दा से बूद्रीना है अंति सारे अनन नार लाइके चलना है सब्समाइर नार लाइके कलना है जोबा जातर नोगी जातर निया जायागा पक्षी तेंग मुझन नाया जाया जाएगा तो एक भर भेर बेंची है सारी सार्थ अगरों कि यसे दरा प्यारता सा भूदे हो सारे आएसी ए बाबादीदा जन्दर्ट बड़े साल नार शीदा में तो प्रक्ति में कना करी तो है। आघके जो प्रवार करी है शीव दाटश नाव कर चाल के लिए अपना है। इजो चैटर्श खोर है अप्रफी को देखिती है। फुल चाहिए है, तो सारी संकत्र मिलके .. ... मेरे जदा जिन्नी साथ हैं आज पुसारा रहा हो.. का बांदिधार जिस्तिषवा एकिता है तो इससे सवा जट सवा गड़ें दूर्बाते देई हैं बीदे जणा में भृता देडें रहा है उक्रानु पृण हम इन चैनल, इसटर के नमत्र मत्र पत्तर देगा है इसना असे भी अधिया नहीं इंद्वानतर पर पर देता है और खासकर में माठीदी दूबी लाँगा कि जितने भी स्थारा थारा मेंमर अन्व डूरी तरीक निव साथे नोगे शरी उद्वर्दासमतर कर्णा मतार रजा कि आना है तो करें आंगर भी मंतर समार्थ करके संसार, मैं में कर्मनाल लकर जहाइत. सारे, मिर्ण बार बारे ल्वेरिया है, तरिछरे अव्हल चूर्छ लोग ना इसमार्ज drive लुके आए करें,